C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की गणित पाठ्य पुस्तक गणित का जादू दो। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय नौ। इसका शीर्षक है मज़ेदार दिन, पृष्ठ छियासठ से पृष्ठ पचहत्तर तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय नौ, शीर्षक मज़ेदार दिन, पृष्ठ छियासठ। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर इस अध्याय का शीर्षक लाल रंग के अक्षरों में लिखा है, मज़ेदार दिन। और उसके बाईं ओर अध्याय का क्रमांक लिखा है, नौ। उसके ठीक साथ में एक कन्या का चित्र बनाया गया है। इसके नीचे एक कैलेंडर दिखाया गया है और उस कैलेंडर के ऊपर एक मोड़े जाने वाले निमंत्रण पत्र के ऊपर एक कविता लिखी गई है। बड़ा मज़ेदार है भैया, रविवार का वार। इस दिन सारे वार मनाते छुट्टी का त्योहार। सोम और मंगल ने मिलकर पौधा एक लगाया। बुध और बृहस्पति ने उसको पानी खूब पिलाया। शुक्रवार बोला, पौधे को थोड़ा सा दो पानी। शनिवार ने खाद डालकर पूरी की मनमानी। क्या रविवार तुम्हारे लिए एक मज़ेदार दिन है? सोमवार ये सोचकर बहुत खुश है कि वो सप्ताह का पहला दिन होता है। अब तुम बताओ, क, रिक्त स्थान सप्ताह का तीसरा दिन होता है। ख, रिक्त स्थान सप्ताह का पांचवां दिन होता है। ग, रिक्त स्थान सप्ताह का दूसरा दिन होता है। घ, रिक्त स्थान सप्ताह का आखिरी दिन होता है। कौन सा दिन आएगा? क, रविवार के बाद रिक्त स्थान। ख, रविवार से पहले रिक्त स्थान। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। इस अध्याय को समझाने के लिए कैलेंडर का प्रयोग उपयोगी होगा। बच्चों को कक्षा अथवा घर में कैलेंडर देखने के लिए प्रेरित करें।
पृष्ठ सड़सठ। ग, बुधवार के बाद रिक्त स्थान को भरें। घ, बुधवार से पहले रिक्त स्थान को भरें। ड, रविवार के दो दिन बाद रिक्त स्थान को भरें। च, बुधवार के चार दिन बाद रिक्त स्थान को भरें। छ, सोमवार के सात दिन बाद रिक्त स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर दाईं ओर बीच में एक लड़के का चित्र बनाया गया है। वो लड़का कह रहा है, सोचो सोचो। इस चित्र के बाईं ओर आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। कौन सा दिन तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है? क्यों? इस प्रश्न के नीचे आपसे कुछ और प्रश्न पूछे गए हैं और उनके सामने रिक्त स्थान दिए गए हैं जिन्हें आपने भरना है। ये इस प्रकार हैं। आज कौन सा दिन है? रिक्त स्थान को भरें। कल कौन सा दिन था? रिक्त स्थान को भरें। कल कौन सा दिन होगा? रिक्त स्थान को भरें। परसों कौन सा दिन होगा? रिक्त स्थान को भरें। परसों कौन सा दिन था? रिक्त स्थान को भरें। इसके नीचे नीले रंग के अक्षरों में लिखा गया है, टीचर टीचर। कक्षा दूसरी के कुछ बच्चे टीचर टीचर खेल खेलना पसंद करते हैं। उन्होंने बारी-बारी से इस खेल में टीचर बनने की सोची। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे नीचे दो चित्र दिखाए गए हैं। सबसे बाईं ओर दिखाए गए चित्र में कुछ बच्चे खड़े हुए ब्लैक बोर्ड की ओर देख रहे हैं। उसके ठीक साथ में बनाए गए चित्र में एक बालिका टीचर का पात्र निभा रही है। उसने अपनी आँखों पे टीचर के जैसा चश्मा लगाया हुआ है और ब्लैक बोर्ड पर उसने चौक से लिखा हुआ है, अ। उसके एक हाथ में चौक है और दूसरे हाथ में डस्टर।
इस चित्र के ठीक साथ दाईं ओर एक तालिका दी गई है। इस तालिका के सबसे ऊपर वाले कॉलम में दो शीर्षक लिखे गए हैं। पहले कॉलम में लिखा है दिन, दूसरे कॉलम में लिखा है कौन टीचर बनेगा। दिन वाले शीर्षक के नीचे सप्ताह के दिनों के नाम लिखे गए हैं। इसी प्रकार कौन टीचर बनेगा शीर्षक के नीचे अलग-अलग बच्चों के नाम लिखे गए हैं। इसका अर्थ हुआ सोमवार वाले दिन वैभव टीचर बनेगा। इसी प्रकार मंगलवार को अल्पना, बुधवार को गौरव, बृहस्पतिवार को गुरप्रीत, शुक्रवार को दीपक और शनिवार को रहनुमा टीचर बनेगा। पृष्ठ अड़सठ। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, अब खाली जगह को भरो। क, शुक्रवार के बाद वाले दिन खाली जगह टीचर बनेगी। ख, मंगलवार के पहले वाले दिन खाली स्थान टीचर बनेगा। ग, गौरव खाली स्थान के बाद वाले दिन टीचर बनेगा। घ, दीपक खाली स्थान के पहले वाले दिन टीचर बनेगा। इसके नीचे नीले रंग के अक्षरों में लिखा है, हर दिन खेल का। इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग में एक तालिका दी गई है और सब बच्चे उस तालिका को देख रहे हैं। इसके शीर्षक के रूप में लिखा है, दूसरी ए का टाइम टेबल। इस तालिका के बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा है पीरियड, उसके नीचे एक कांटा लगाकर अलग सेक्शन बनाकर लिखा है दिन। पीरियड के नीचे एक लाल रंग का तीर दिखाया गया है, उसी प्रकार दिन के नीचे एक लाल रंग का तीर दिखाया गया है। पीरियड के ठीक सामने एक, दो, तीन, चार और पाँच कॉलम दिए गए हैं। दिन के ठीक नीचे लिखा है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार।
सोमवार के ठीक सामने एक कॉलम के नीचे लिखा है हिंदी, दो के नीचे गणित, तीन के नीचे खेलकूद, चार के नीचे अंग्रेजी और पाँच के नीचे संगीत। इसी प्रकार मंगलवार वाले दिन एक हिंदी, दो गणित, तीन ड्राइंग, चार अंग्रेजी, पाँच पुस्तकालय। बुधवार वाले दिन एक हिंदी, दो गणित, तीन खेलकूद, चार अंग्रेजी, पाँच पुस्तकालय। बृहस्पतिवार वाले दिन एक हिंदी, दो गणित, तीन ड्राइंग, चार अंग्रेजी, पाँच संगीत। शुक्रवार वाले दिन एक हिंदी, दो गणित, तीन खेलकूद, चार अंग्रेजी, पाँच संगीत। शनिवार वाले दिन एक हिंदी, दो गणित, तीन ड्राइंग, चार अंग्रेजी, पाँच पुस्तकालय। पृष्ठ उनहत्तर। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, कक्षा दूसरी ए के Time-Table को ध्यान से देखो और नीचे दी हुई तालिका को पूरा करो। इसके नीचे एक तालिका दी गई है, जिसके पहले कॉलम में पीले रंग के बक्से में शीर्षक लिखा है पीरियड। साथ ही दूसरे कॉलम में जो कि पीले रंग का है, उसके शीर्षक के रूप में लिखा है कौन से दिन। पीरियड शीर्षक के नीचे लिखा है पहले कॉलम में ड्राइंग। इसके आगे रिक्त स्थान छोड़ा गया है, इस खाली स्थान को भरें। इसी प्रकार दूसरे कॉलम में लिखा गया है संगीत। इसके सामने वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है, इसको भरें। तीसरे कॉलम में लिखा गया है खेलकूद। इसके सामने वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है, इसे भरें। चौथे कॉलम में लिखा गया है पुस्तकालय। इसके सामने वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है, इसे भरें। इसके नीचे लिखा है तुम्हारी कक्षा में। अ, तुम्हारा खेल का पीरियड किस किस दिन होता है? खाली स्थान, इसे भरें।
ब, कितने बच्चे खेल का पीरियड रोज रखना चाहेंगे? खाली स्थान, इसे भरें। स, खेल के पीरियड में तुम कौन से खेल खेलते हो? खाली स्थान, इसे भरें। द, तुम्हारा ड्राइंग का पीरियड किस किस दिन होता है? खाली स्थान, इसे भरें। य, क्या तुम्हारा संगीत का पीरियड होता है? खाली स्थान, इसे भरें। यदि हाँ, तो किस किस दिन? खाली स्थान। र, स्कूल में सप्ताह का कौन सा दिन तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है? खाली स्थान, इसे भरें। पृष्ठ सत्तर। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर बाईं ओर नीले रंग के अक्षर में लिखा है मनपसंद महीना। इसके नीचे लिखा है, एक दिन सोना, अर्जुन और ज़ेबा अपने मनपसंद महीनों के बारे में बातें कर रहे थे। सोना, जिसने हरे रंग की कमीज पहनी हुई है, बाईं ओर उसका चित्र दिखाया गया है। वो कहता है, मेरे मनपसंद महीने मई और जून हैं। इन महीनों में आम खाने को मिलते हैं। अर्जुन, जिसने लाल रंग की कमीज पहनी है, उसका चित्र इस पृष्ठ पर ऊपर बीच में बनाया गया है। वो कह रहा है, मुझे दिसंबर पसंद है क्योंकि इस महीने में क्रिसमस आता है। इस पृष्ठ पर दाईं ओर पीले रंग के कपड़े पहने हुए ज़ेबा का चित्र बनाया गया है। वो कह रही है, मुझे जुलाई और अगस्त पसंद हैं क्योंकि इन महीनों में बारिश होती है। इन तीनों के चित्रों के नीचे आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। लिखा गया है, तुम्हारा मनपसंद महीना कौन सा है? खाली स्थान, इसे भरें। क्यों? खाली स्थान, इसे भरें।
तुम अपने मनपसंद महीने में क्या करना चाहते हो, उसका चित्र बनाओ। इसके नीचे पीले रंग के एक बक्से को दिखाया गया है, जिसे खाली छोड़ा गया है। पृष्ठ इकहत्तर। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर बाईं ओर एक तोते का चित्र बनाया है। ये तोता कह रहा है, तालिका भरो। इसके दाईं ओर तालिका दिखाई गई है और उसके दो कॉलम में शीर्षक लिखे गए हैं। पहले कॉलम में लिखा है, मुझे सबसे ज़्यादा क्या पसंद है। दूसरे कॉलम में लिखा है, ये किन महीनों में आता है। पहले कॉलम के नीचे लिखा है, फल। इसके आगे खाली स्थान दिया गया है। इसी प्रकार ये किन महीनों में आता है शीर्षक के नीचे पहले कॉलम को खाली छोड़ा गया है। इन कॉलम को भरें। मुझे सबसे ज़्यादा क्या पसंद है शीर्षक के नीचे दूसरे कॉलम में लिखा गया है सब्ज़ी। इसके आगे रिक्त स्थान दिया गया है और उसके ठीक सामने वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है। इन दोनों को भरें। इसी प्रकार सब्ज़ी वाले कॉलम के नीचे लिखा गया है फूल। इसके सामने रिक्त स्थान दिया गया है और उसके सामने वाले कॉलम को भी खाली छोड़ा गया है। इनको भरें। इसके नीचे लिखा है, पाँच त्योहारों के नाम लिखो जो तुम या तुम्हारे दोस्त मनाते हैं। उन महीनों के नाम भी लिखो जिनमें ये त्योहार मनाए जाते हैं। इसके नीचे होली खेलते हुए बच्चों का चित्र दिखाया गया है। इनमें से कुछ बच्चों के हाथ में पिचकारी है और वे एक दूसरे के ऊपर पानी फेंक रहे हैं। इसी प्रकार एक बच्चे के सामने बाल्टी में पानी भरा हुआ है और उसमें एक पिचकारी रखी हुई है और उस बाल्टी के साथ नीचे पानी से भरे हुए गुब्बारे रखे गए हैं। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक तालिका दिखाई गई है, जिसमें बाईं ओर एक शीर्षक लिखा है, पीले रंग के बक्से में लिखा है त्योहार का नाम। इसी प्रकार दाईं ओर पीले रंग के बक्से में शीर्षक लिखा है, महीना जिसमें मनाया जाता है।
इन दोनों शीर्षकों के नीचे पाँच कॉलम खाली छोड़े गए हैं। इन्हें भरें। पृष्ठ बहत्तर। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा है, किसी त्योहार का चित्र बनाओ। इसके नीचे सलेटी रंग का एक बक्सा दिया गया है, जिसे खाली छोड़ा गया है। इस बक्से के नीचे लिखा गया है, नीचे दी हुई सूची में से कुछ महीनों के नाम गायब हैं, उन महीनों के नाम भरो। जनवरी, फरवरी, रिक्त स्थान, अप्रैल, रिक्त स्थान, जून, रिक्त स्थान, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, रिक्त स्थान, दिसंबर। रिक्त स्थानों को भरें। इसके नीचे लिखा है, कैलेंडर देखकर पता लगाओ। साल का पहला महीना कौन सा है? रिक्त स्थान। मार्च के बाद कौन सा महीना आता है? रिक्त स्थान। अगस्त से पहले कौन सा महीना आता है? रिक्त स्थान। साल का आखिरी महीना कौन सा होता है? रिक्त स्थान। इन रिक्त स्थानों को भरें। पृष्ठ तिहत्तर। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर नीले रंग के अक्षरों में लिखा है, अलग है फरवरी का महीना। इस पृष्ठ पर बाईं ओर एक निमंत्रण पत्र नुमा एक कागज़ पे महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा है, तीस दिन के महीने चार, सात पर है इकतीस का भार, सबसे छोटा फरवरी भाता, कभी कभी है कूद लगाता। इसके ठीक दाईं ओर दो लड़कियों का चित्र दिखाया गया है। इनमें से लाल रंग के कपड़े पहने हुए लड़की कह रही है, लंबे महीने में इकतीस दिन, छोटे महीने तीस दिनों के। इस पृष्ठ पर नीचे लिखा है, कैलेंडर देखो और बताओ, किन महीनों में तीस दिन होते हैं।
रिक्त स्थान को भरें। कितने महीनों में इकतीस दिन होते हैं? खाली स्थान, इसे भरें। फरवरी में कितने दिन हैं? खाली स्थान, इसे भरें। सबसे छोटा महीना कौन सा है? खाली स्थान, इसे भरें। मई और जून में मिलाकर कुल कितने दिन होते हैं? खाली स्थान, इसे भरें। इस बार जुलाई में कितने रविवार हैं? खाली स्थान, इसे भरें। इस बार तुम्हारा जन्मदिन किस दिन पड़ेगा? खाली स्थान, इसे भरें। पता करो, तुम्हारी गर्मी की छुट्टियाँ कितने दिनों की होती हैं? खाली स्थान, इसे भरें। तुम्हारी सर्दी की छुट्टियाँ कितने दिनों की होती हैं? खाली स्थान, इसे भरें। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। लंबे और छोटे महीनों को याद रखने का एक प्रचलित तरीका चित्र में दर्शाया गया है। जनवरी से शुरू कर उंगलियों के उभरे हुए भागों पर लंबे महीने बैठते हैं, जबकि छोटे महीने बीच वाले स्थानों में आते हैं। पृष्ठ चौहत्तर। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीले रंग के अक्षरों में लिखा है, कहीं गर्मी, कहीं सर्दी, कहीं। इसके नीचे एक चित्र के माध्यम से कश्मीर के लोगों को सर्दी के मौसम में आग तापते हुए दिखाया गया है। इनके दाईं ओर एक बच्चे का चित्र दिखाया गया है। वो कह रहा है, मैं अशरफ हूँ, मैं कश्मीर में रहता हूँ। यहाँ ज्यादातर हवा ठंडी होती है, इससे मेरे दांत बजते हैं। मुझे धूप में या आग के पास बैठना पसंद है। इसके नीचे एक और चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में दाईं ओर एक घर दिखाया गया है और उसी के साथ नल के नीचे बैठकर नहाते हुए एक बालक का चित्र दिखाया गया है।
इसी प्रकार चारपाई पर बैठी एक महिला का चित्र दिखाया गया है, जो कि गर्मी होने की वजह से स्वयं को पंखे से हवा कर रही हैं। इसी चित्र में दाईं ओर नीचे नारियल पानी पीते हुए एक व्यक्ति का चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में बाईं ओर सबसे ऊपर एक लड़की का चित्र दिखाया गया है। वो कह रही है, मैं लक्ष्मी हूँ, मैं चेन्नई में रहती हूँ, यहाँ बहुत गर्मी पड़ती है। अगर मैं नंगे पैर चलूँ तो मेरे पैर जलने लगते हैं। मुझे पानी से भरे ताल में बैठना अच्छा लगता है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में बाईं ओर बारिश होते हुए दिखाई गई है और लोग बारिश से स्वयं को बचाने के लिए छाता लिए हुए दिखाए गए हैं। इनमें से एक व्यक्ति ने जल भराव होने के कारण अपनी चप्पलें अपने हाथ में पकड़ी हुई हैं। इस चित्र में दाईं ओर एक लड़की को दिखाया गया है। वो कह रही है, मैं रुबैया हूँ, मैं मेघालय की रहने वाली हूँ। यहाँ बारिश रुकती ही नहीं। अक्सर सूरज काले घने बादलों के पीछे छिपा रहता है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे गुलाबी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। अलग-अलग ऋतुओं से संबंधित अपने अनुभवों को बांटने के लिए बच्चों को प्रेरित करें। पृष्ठ पचहत्तर। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा गया है, क्या तुम्हें कभी ऐसा लगा? एक, क, तुम्हारे दांत ठंड के कारण बजते हैं। हाँ या नहीं? ख, नंगे पैर चलने से तुम्हारे पैर जलते हैं। हाँ या नहीं? ग, एक महीने का नाम बताओ जब तुम आसानी से नंगे पैर घूम सकते हो। खाली स्थान, इसे भरें। दो, क, क्या तुमने कभी बहुत दिनों तक बारिश होते देखी है? हाँ या नहीं?
ख, तुम्हारे इलाके में सबसे ज़्यादा बारिश किस महीने में होती है? खाली स्थान, इसे भरें। तीन, क, तुम्हारे इलाके में ज़्यादा गर्मी के महीने कौन से होते हैं? खाली स्थान, इसे भरें। ख, तुम्हारे इलाके में ज़्यादा ठंडे महीने कौन से होते हैं? खाली स्थान, इसे भरें। चार, इन महीनों में कौन से फल और सब्ज़ियाँ बाज़ार में ज़्यादा दिखाई देते हैं? लिखो या चित्र बनाओ। इसके नीचे एक तालिका दी गई है, जिसमें सबसे ऊपर शीर्षक के रूप में लिखा गया है, मई व जून। उसके नीचे शीर्षक के रूप में पीले रंग के बक्से में लिखा गया है, फल। इसी प्रकार सलेटी रंग के बक्से में लिखा गया है, सब्ज़ियाँ। इन दोनों शीर्षकों के नीचे चार कॉलम खाली छोड़े गए हैं। इन खाली स्थानों को भरें। इसी प्रकार इस पृष्ठ पर दाईं ओर सबसे नीचे एक तालिका दी गई है, जिसके शीर्षक के रूप में सलेटी रंग के बक्से में लिखा गया है, दिसंबर व जनवरी। इसके नीचे पीले रंग के बक्से में शीर्षक के रूप में लिखा गया है, फल, और हरे रंग के बक्से में लिखा गया है, सब्ज़ियाँ। इन दोनों शीर्षकों के नीचे चार कॉलम खाली छोड़े गए हैं। इन खाली स्थानों को भरें। इसी के साथ पंद्रह अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय नौ यहाँ समाप्त हुआ।
वाचक बाबला कोचर। तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्देशन व निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.